हाय दोस्तों, नमस्ते। दोस्तों, मैं मेरी यूट्यूब चैनल Alpesh Gardenig में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये ficus इस शेप में इतना अच्छा नहीं लग रहा है, तो दोस्तों मैं इस ficus को डबल शेप में कटाई करने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। दोस्तों आप भी अपने पुराने ficus के शेप को देख देख के बोर हो चुके हो तो उस शेप से मिलता जुलता कोई और शेप बना ले। दोस्तों मैं भी वही कर रहा हूँ और इस शेप को थोड़ा चेंज कर दूंगा। दोस्तों ये जो ficus का पौधा है वो मेरे हिसाब से काफ़ी बड़ा पौधा है, तो दोस्तों इस ficus के पौधे को छोटा कर दूंगा और मेरे हिसाब से जो शेप मैंने सोचा हुआ था वो शेप मैं रख लूँगा। दोस्तों नीचे की लेयर तो मैंने काट दी है, आप देख सकते हो। दोस्तों ficus का पौधा एक ऐसा पौधा है जिसको आप किसी भी प्रकार का शेप दे सकते हो दोस्तों। और एक बात दोस्तों, जरूरी नहीं है कि ficus का पौधा आपने गार्डन में लगाया हुआ हो और शुरुआत से ही आपने पौधे का जो शेप है वो बनाए रखा हो, लेकिन दोस्तों आपको शेप पसंद है तो उसे कंटिन्यू करें, अगर नहीं पसंद तो मेरी तरह आपको जो पसंद हो उस तरह का शेप आप अपने पौधे में रख सकते हो। दोस्तों इस ficus के पौधे की मैंने पूरी तरह से कटाई कर दी है, आप देख सकते हो पौधे को। और दोस्तों इस पौधे की हाइट जो है वो भी मैंने काफ़ी कम कर दी है दोस्तों, आप देख सकते हो। दोस्तों इस ficus के पौधे को पहले शेप से दूसरे शेप में बदलना ये पहला स्टेप है। दोस्तों आप भी इसी तरह से पौधे की शेप चेंज करते हो तो दोस्तों इस तरह से कटाई के बाद यूरिया खाद जरूर डाल दे और खाद डालने के बाद हफ्ते में दो बार अच्छे से पानी डालते रहे। दोस्तों इस ficus के पौधे की कटाई से लेकर अब तक डेढ़ महीना हो चुका है और दोस्तों यूरिया खाद डाली थी तो उसका भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें मिला है। और दोस्तों इस पौधे में मैं हर महीने में एक बार यूरिया खाद यूज़ करूँगा ताकि जल्दी से ये पौधा अच्छे से शेप में आ जाए। दोस्तों अभी की कटाई वाला वीडियो मैंने आपको दिखाया नहीं है, लेकिन दोस्तों इसके बाद डेढ़ दो महीने में फिर से कटाई होगी तो वो वीडियो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों इसका अभी प्रॉपर शेप आया हुआ नहीं है, इसलिए मैंने इसका कटिंग वाला वीडियो दिखाया नहीं है। और इस पौधे का प्रॉपर शेप तो तीन से चार कटाई के बाद ही आएगा। दोस्तों इस पौधे की दूसरी कटाई के बाद डेढ़ महीना हो चुका है और अब दोस्तों मैं फिर से अच्छे से कटाई कर दूंगा। और दोस्तों वैसे तो पहली कटाई से लेकर अब तक तीन महीने हो चुके हैं। दोस्तों वैसे तो इस ficus के पौधे के अंदर कई जगहें खाली है, अभी पत्ते आने बाकी है, लेकिन दोस्तों रेगुलर ही हर महीने कटाई करते रहेंगे तो पौधे की प्रॉपर शेप भी आ जाएगी और दिखने में भी खूबसूरत रहेगा। दोस्तों इस पौधे में मैं महीने में एक बार चार चम्मच यूरिया खाद डाल देता हूं दोस्तों, और फिर अच्छे से पानी डाल देता हूं और महीने में एक बार कीटनाशक दवाई स्प्रे कर देता हूं दोस्तों।
दोस्तों ficus की कटाई हो चुकी है और आप देख सकते हो काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है अभी तो। दोस्तों आप देख सकते हो इस शेप के अंदर कई जगह पर पत्ते आने बाकी है, लेकिन दोस्तों हम रेगुलर ही इसकी कटाई करते रहेंगे और हर महीने यूरिया खाद डालते रहेंगे तो दोस्तों इसकी स्पीड भी अच्छी तरह से बढ़ती रहेगी और उसी तरह से कटाई करते रहेंगे। इसी हिसाब से हमें हमारा मन चाहा शेप मिल जाएगा। दोस्तों यूरिया खाद यानी नाइट्रोजन। दोस्तों बारिश के पानी में नाइट्रोजन ज़्यादा होता है, इसलिए बारिश के मौसम में पेड़ पौधे बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ते रहते हैं। दोस्तों दोस्तों बारिश के मौसम के बाद आप मेरी तरह इसी तरह से ficus की शेप चेंज करना चाहते हो तो आपको भी अच्छे से मेरी तरह पौधे की कटाई करनी पड़ेगी। और फिर कटाई करने के बाद आप भी यही चाहोगे कि जल्दी से पौधा हरा भरा हो जाए और जल्दी शेप में आ जाए। तो दोस्तों आप भी मेरी तरह यूरिया खाद का उपयोग करें दोस्तों, और फिर यूरिया खाद डालने के बाद हफ्ते में दो बार अच्छे से पानी डालते रहे दोस्तों। तो चले दोस्तों वीडियो में यहीं पे समाप्त करता हूं दोस्तों। दोस्तों इस ficus की कटिंग वाला वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि गार्डन से रिलेटेड वीडियो आप सारे दोस्तों के साथ शेयर कर सकूँ। मिलूंगा ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।